Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर फिफ्टीन, विज्ञान सब्जेक्ट की है बेटा, सिक्स क्लास के बच्चों के लिए बीस तारीख की है, ठीक है, जिसमें आज हम पौधों को जानिए चैप्टर से जड़ के बारे में जानेंगे पौधों की, ठीक है। तो जड़ क्या होती है? तो देखो, किसी पौधे में जड़ मिट्टी के अंदर उपस्थित होती है। तो ये मिट्टी के कहाँ पाई जाती है? अंदर। पौधों में जड़ तंत्र दो प्रकार के होते हैं। और बेटा जड़ तंत्र यानी कि जड़ के प्रकार कितने तरीके की पाई जाती है? दो प्रकार की, मूसला जड़ और रेशेदार जड़, ठीक है। खुले मैदान में जाइए, कुछ खरपतवार पौधों को मिट्टी से खोद कर निकालिए। तो आप जैसे कि घास को निकाल रहे हो, ठीक है, खोद कर, तो क्या आप आसानी से घास को निकाल पाते हैं? तो आप कहोगे हाँ, ठीक है। फिर तीन या चार चने के बीजों को की को गोली रुई में रखिए, ठीक है, कि गोली यहाँ पे की आएगा कि गोली को रुई, देखो बीजों की गोली या गोली रूप में रखिए, यानी कि आपको क्या करना है, तीन चार बीज ले लेना है चने के, फिर पानी में डालकर रुई को हमेशा नम रखिए और जब तक कि बीज अंकुरित हो होकर नवोदित हो नहीं बन जाएं, एक सप्ताह बाद उसे खींचकर रुई से बाहर निकालने का प्रयास करें। देखो कंप्लीट नहीं लिखा गया बेटा, आप इसमें ये समझो क्या बोला है आपको, दो तीन चने के बीज लेने हैं, उनको फिर क्या करना है, गोली के रूप में कॉटन के उसमें कवर करके रख देना है। फिर उस पर क्या करना है, पानी को छिड़कना है, ठीक है। अच्छा, ज़्यादा नहीं छिड़कना है, बस उतना कि वो भीग जाए। उसके बाद रोज़ ऐसे ही करना है जब तक कि वो अंकुरित ना हो जाए, ठीक है, और एक छोटा सा पौधा ना बन जाए। फिर एक सप्ताह बाद क्या करना है, उस पौधे को उस रुई से बाहर निकालने की कोशिश करनी है। तो बेटा फिर देखना कि आप जड़ों को रुई से आसानी से निकाल सकते हो, तो आप कहोगे नहीं। क्यों? क्योंकि क्या होता है बेटा, जड़ों को रुई से निकालना आसान नहीं होगा। यदि आपने हाँ कहा था तो आपने ठीक कहा था, ये आसानी से नहीं निकलते। तो ये भी आसानी से नहीं निकलते बेटा, और ये बिल्कुल भी आसानी से नहीं निकलते। इसका अर्थ है कि जड़ें पौधों को मिट्टी में मजबूती से जकड़े रखती हैं। इन्हें मिट्टी के पौधों का सिथरक कहा जाता है। यानी कि बेटा ये मिट्टी में पौधों को खड़े रखने का कार्य कर सक करती हैं, इस तरीके से कह सकते हो आप, जकड़े रखने का कार्य करती हैं, ठीक है। अब हम करते हैं क्रियाकलाप। इससे पहले हम जानते हैं कि जड़ के हमने दो प्रकार पढ़े, कौन कौन से थे, मूसला जड़ और रेशेदार जड़। मूसला जो जड़ थी बेटा वो किस में पाई जाती हैं, जैसे सेम के पौधे हो गए, आम का पेड़ हो गया। रेशेदार बेटा गेहूं में, मक्का में, इन सब में पाई जाती हैं जड़ें। अब एक क्रियाकलाप करते हैं। क्रियाकलाप क्या है बेटा, किसी खुले मैदान में एक जैसे दो खरपतवार लीजिए, ध्यान रखिए कि इनकी जड़ों को कोई नुकसान ना हो। खरपतवार के एक पौधे को एक गमले में ए में रख के मिट्टी डालकर लगा दीजिए। दूसरे पौधों की जड़ों को काटकर दूसरे गमले में लगा दिया।
एक को हमने जड़ों के साथ लगा दिया। इसमें नियमित रूप से जल एक सप्ताह के बाद इनको देखिए और नियमित रूप से इनमें जल डाला और एक सप्ताह के बाद आपने इनको देखा तो क्या दोनों पौधे स्वस्थ हैं? दोनों पौधों में नियमित रूप से जल दिया गया, परंतु देखा गया कि जिस पौधे की जड़ें नहीं थी वह सूख गया। तो आपने क्या देखा, जिस पौधे की जड़ें नहीं थी बेटा वो पौधा सूख गया, ये वाला, ठीक है। यानी जड़ें क्या करती है, पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का कार्य करती हैं, ठीक है, आप ये कह सकते हो जड़ों का। दूसरा बेटा, अब यहाँ पर देखो हमने जड़ क्या किया था, मूसला जड़ और रेशेदार जड़ दो प्रकार की पड़ी थी। अब इनमें अंतर क्या है, ये मुख्य जड़ है, ठीक है, जिनसे जड़ों की शाखाएं निकलती है। तो देखो बेटा इस तरीके की ये एक मुख्य जड़ है बीच में, फिर इनसे शाखाएं निकल रही हैं इस वाली से, ठीक है। मुख्य जड़ मिट्टी में गहराई में उगती है और सेम और आम के पौधों में पाई जाती है, तो ये मिट्टी में गहराई तक उगती हैं। मूसला जड़ वाले पौधों की पत्तियों का सिरा विन्यास जाली का रूपी होता है, यानी कि इसकी जो पत्तियां होती हैं बेटा उनका जो सिरा विन्यास ये वाला है, ये कैसा पाता है, जाली का रूपी, ठीक है, इस तरीके का पाता है ऐसी। फिर रेशेदार में तने के आधार से निकलने वाली जड़ों का एक गुच्छा होता है, यानी कि इसमें सभी जड़ें यहाँ से निकलती हैं, वो किसी एक दूसरे के ऊपर से ऐसे नहीं निकलती, इनमें कोई एक मतलब मेन रूट यानी कि मुख्य जड़ नहीं होती, सभी यहाँ से निकलती हैं, एक मुखिया नहीं होता यहाँ। फिर जड़ों का गुच्छा पतला होता है और क्या होता है, रेशेदार होता है, यानी कि बहुत छोटे छोटे से जड़ें निकलती है, रेशे जैसा लगता है, जैसे गेहूं में होती है, मक्का में कभी देखना बेटा। फिर रेशेदार जड़ वाले पौधों की पत्तियों का समांतर सिरा विन्यास होता है, और इनकी जो पत्तियां होती है बेटा इनका जो समा सिरा विन्यास है वो कैसा होता है, समांतर, ऐसे जैसे केले के पत्तों में आप देखोगे बेटा इस तरीके से पाता है इनका समांतर, ठीक है। अब बेटा इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। तो देखो जड़ों के क्या कार्य हैं, तो जड़ क्या करती है, जड़ें पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का काम करती हैं। आप लिखोगे जड़ें पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने का कार्य करती हैं। दूसरा, मूसला जड़ों और रेशेदार जड़ों में क्या अंतर है, तो यहाँ से बेटा लिख दोगे एक दो तीन, एक दो तीन पॉइंट। फिर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, किसी पौधे में जड़ मिट्टी के, देखो बेटा आंसर भी साथ ही बता दिया, ये पूछना चाह रहे थे किसी पौधे में जड़ मिट्टी के डैश भाग है, तो क्या है, आंतरिक या अंदर का, ठीक है, अंदर का भाग है। फिर पौधों में डैश प्रकार की जड़ें पाई जाती हैं, दो प्रकार की। जिन पौधों की पत्तियों की जालिका रूपी सिराविन्यास होता है उन्हें मूसला जड़ कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, मूसला जड़। रेशेदार जड़ वाले पौधों की पत्तियों का सिरा विन्यास कैसा होता है बेटा, समांतर। क्या लिखोगे, समांतर होता है। ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतने ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.